तो दोस्तो सूपरिश्टर अक्षे कुमार की इस हबते रिलिज हुई फिल्म लक्षमी जोके एक हॉडर कोमेडिय फिल्म है फिल्म को 9 नौमबर को डिजने ब्लास होटी स्टार पर इंडिया में रिलिज किया गया था वही इस फिल्म को ओर्सिस मार्केट में लगबग 4-5 देशों के अंदर सिनमा घरों में रिलिज किया था तो दोस्तो लक्षमी बॉम फिल्म जब से रिलिज हुई है तब से ही मैं आपको इस फिल्म के जो ओर से इस कलेक्षन है यानि कि इंडिया के बाहर जहां ये फिल्म रिलिज हुई है उन जगों के box office कलेक्षन के रिपोर्ट दो दिने उससे बताते आ रहा हूँ लेकिन आप में से कई लोग ऐसे है जिनोंने मुझे से बार बार कमेंड में पुछा कि भाई लक्षमी फिल्म जहां इंडिया में रिलिज हुई है OTT प्लेटफोर्म डिजनी प्लस होटी स्टार पर तो इस फिल्म ने इंडिया में कितने करोड के कमई की तो दोस्तों आपको बता दे कि फिल्म की जो रिपोर्ट है वो कल तक मेरे पास नहीं आई थी जिसकी वज़े से इस फिल्म के जो इंडिया के व्यूज का रिकोर्ड है वो मुझे नहीं पता था लेकिन दोस्तों आपको बता दे कि डिजनी प्लस होटी स्टार के तरब से इस फिल्म की जो सुरुवाती दो दिनों के व्यूज है और दो दिनों के जो प्रोफिट है वो पता चल चुके हैं जियां दोस्तों आपको बता दे कि अक्षे कुमार और क्यारा अडवानी की होरर कोमेडी फिल्म लक्षमी को सुरुवाती दो दिनों के अंदर 200 मिलियन से ज्यादा व्यूज मिल चुके हैं OTT प्लेटफोर्म पर और इसी के साथ दोस्तों लक्षमी फिल्म इंडिया की फिल्म बन चुकी है OTT प्लेटफोर्म पर लेगिन दोस्तों अगर बात करें कि इस फिल्म ने सुरुवाती दो दिनों में डिजनी प्लास होट इस्टार पर कितने करोड का प्रोफिट कमाया तो दोस्तों ओफिसेल रिपोर्ट के मुताबिक डिजनी प्लास होट इस्टार सुरुवाती दो दिनों में लक्षमी फिल्म को दिखा कर टोटल 16 करोड रुपे का प्रोफिट कमाया है जहां दोस्तों आपको बता दे कि प्रोफिट उन्होंने 16 करोड रुपे का कमा लिया है यानि कि जब से इस फिल्म को रिलिज किया था उसके बास से ही अभी तक 16 करोड का फाइदा डिजने प्लस होटे स्टार को हो चुका है तो दोस्तों फिल्म को रिलेज हुए आभी तो सिर्फ दो दिन कंप्लीट हुए है और इस वक्त तीसरा दिन चल रहा है लेकिन उमिद की जा रही है कि आने वाले समय में फिल्म का जो प्रोफिट है और भी ज्यादा बोक्स में कमेंड करके जरूर बताए और आपके अपने इस चेनल एके भी मीडिया को सब्सक्राइब करना ना भूए